अपने देश की राष्ट्रीय राजधानी यानी कि नेशनल कैपिटल है न्यू दिल्ली, जबकि फाइनेंशियल कैपिटल है मुंबई, क्योंकि मुंबई में स्टॉक एक्सचेंज और रिजर्व बैंक जैसे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन तो काफ़ी सारे मल्टीनेशनल कंपनीज और कॉरपोरेट का हेडक्वार्टर है। लेकिन अब दिल्ली के पास ही Mini Mumbai के रूप में fintech city डेवलप की जा रही है, जहां पर स्टॉक एक्सचेंज, सेबी और आर बी आई का office, digital money, e payment gateway, bank, insurance, corporate और कमर्शियल कॉम्प्लेक्स बनाया जाएगा। तो चलिए विस्तार से देखते हैं कहां पर बन रहा है ये fintech city और आने वाले टाइम में यहां पर क्या क्या सुविधा मिलने वाली है। ये है यमुना एक्सप्रेसवे। एक सौ पैंसठ किलोमीटर का ये एक्सप्रेसवे ग्रेटर नोएडा से आगरा को कनेक्ट करता है। इसी एक्सप्रेसवे के किनारे जेवर में इंडिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट बनाया जा रहा है और एयरपोर्ट के पास ही यहाँ पर फिल्म सिटी भी बन रहा है, जो कि मुंबई के फिल्म सिटी से लगभग दो गुना बड़ा होगा। और अब एयरपोर्ट से मात्र तीन मिनट की दूरी पर ही fintech city बसाया जा रहा है, जो कि Mini Mumbai कहलाएगा, क्योंकि यह fintech city फाइनेंस का हब होगा। इस fintech city में मुंबई की तर्ज पर स्टॉक एक्सचेंज, आर बी आई यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और सेबी का भी ऑफिस होगा। इसके अलावा online payment, e payment, digital payment के लिए research centre, data centre, bank, insurance और कॉरपोरेट के लिए ऑफिस, इसके साथ ही कमर्शियल कॉम्प्लेक्स, लग्जरी होटल और सर्विस अपार्टमेंट भी यहाँ पर बनाया जाएगा। fintech city में कॉमर्शियल, इंस्टीट्यूशनल और कॉमन फैसिलिटी का लैंड यूज होगा। चौड़ी चौड़ी सड़कें बनाई जाएगी। इतना ही नहीं, यहाँ पर कन्वेंशन सेंटर, ऑडिटोरियम और इंटरटेनमेंट का भी बढ़िया ऑप्शन होगा। यह fintech city सेक्टर सेवन में डेवलप होगा। इसके लिए लगभग सात सौ एकड़ लैंड रिजर्व कर दी गई है और यमुना एक्सप्रेसवे अथॉरिटी के द्वारा इस सिटी को डेवलप करने के लिए डी पी आर भी तैयार है। फर्स्ट फेज में दो सौ पचास एकड़ एरिया में इस fintech city को बसाया जाएगा। वैसे fintech city के पास ही film city, electrical manufacturing hub, medical device park, logistic park, toy park, apparel park, M S M E park और अनगिनत डेवलपमेंट होने वाला है।